हेलो एवरीवन, मैं विकास। जैसा कि आपका उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान में वन लाइनर सीरीज चल रही है, उसी क्रम में आपका अगला जो वीडियो है, इससे आपके जितने भी प्रश्न होंगे वो मैं कराऊंगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपका पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में महिला कल्याण निगम लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1988 ईस्वी में, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रदेश में पूरक रोजगार के रूप में कौन सी योजना चलाई जा रही है? तो पूरक रोजगार के रूप में योजना है जो राष्ट्रीय ग्राम रोजगार योजना, ये आपकी चलाई जा रही है, ठीक है। आगे बढ़े, अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में वृद्धावस्था पेंशन योजना कब आरंभ की गई थी, यानी किस वर्ष आरंभ की गई? जो साठ साल वाली होती है, साठ साल से ऊपर जितने भी वृद्ध होंगे उनकी जो पेंशन बनती है, उनकी जो योजना है ये हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में शुरुआत की गई थी इसकी, ठीक है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में मुस्लिम शैली के मंदिर कहाँ स्थित हैं? तो मुस्लिम जो शैली के जो मंदिर हैं वो आपके कहाँ हैं? कानपुर में स्थित हैं उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अगला प्रश्न है, विरहा है, आला है, रशिया है आदि लोकगीतों की परंपरा किस प्रदेश में पाई जाती है? तो ये किस प्रदेश में पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में। यानी उत्तर प्रदेश में बिरहा है, आला है, रशिया है, ये जो लोकगीत हैं कहाँ के हैं? उत्तर प्रदेश के हैं, ठीक। अगला प्रश्न देखेंगे, स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू किस प्रदेश के थे? तो जो पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे वो कहाँ के थे आपके? उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे, ठीक। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक लघु उद्योग किस नगर में है? यानी सबसे ज़्यादा जो छोटे उद्योग हैं वो कहाँ हैं? आगरा में है आपके, ठीक। अगला है प्रश्न, प्रदेश के कौन से दो नगरों में खेल का सामान बनाने के सबसे बड़े केंद्र हैं? यानी सबसे ज़्यादा जो खेल के सामान बनते हैं वो किन केंद्रों में बनते हैं? तो आगरा में बनते हैं आपके और मेरठ में, यहाँ पर सबसे ज़्यादा खेल के सामान बनते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है, सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? तो सरदार वल्लभ भाई जो कृषि विश्वविद्यालय है वो आपका कहाँ है? मेरठ में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका कि उत्तर प्रदेश में प्रथम जैव प्रौद्योगिकी पार्क स्थापित किया गया है। तो प्रथम जैव प्रौद्योगिकी जो पार्क है वो कहाँ है आपका? लखनऊ में। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है, doctor Ambedkar institute of technology handicapped कहाँ है? तो ये है आपकी कानपुर में, और अगर डॉक्टर अंबेडकर भीमराव अंबेडकर की बात करें तो वो आपकी आगरा में है।
अगला प्रश्न है कि रामपुरा जो भारत का प्रथम गांव अपना सौर ऊर्जा प्लांट लगाने वाला बना, वह देश में कहाँ स्थित है? यानी सबसे पहले जो सौर ऊर्जा जो प्लांट लगा था वो रामपुरा में लगा था, वो, वो जो है वो कौन से प्रदेश में? तो आपका है ये उत्तर प्रदेश में, ठीक है। आगे बढ़े, अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में प्रदेश राजमार्ग की लंबाई सर्वाधिक है? तो सबसे ज़्यादा जो लंबाई है वो उत्तर प्रदेश में है प्रदेश राजमार्ग की, ठीक है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुवाई होती है। खरीफ फसल की बुवाई कब होती है? जून और जुलाई के दौरान खरीफ फसल की बुवाई की जाती है। प्रश्न आगे है, प्रदेश के प्रमुख वाणिज्यिक उपज है सबसे, तो कौन सी आपकी? गन्ना। प्रश्न आगे बढ़ते हैं, चंद्रशेखर आजाद कहाँ शहीद हुए थे? तो चंद्रशेखर जो आजाद थे वो आपके इलाहाबाद में शहीद हुए थे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे, उत्तर प्रदेश के किस शहर से सर्वाधिक हिंदी पत्र निकलते हैं? तो सबसे ज़्यादा जो हिंदी पत्र हैं वो कहाँ से निकलते हैं? आपके कानपुर से निकलते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय चारागाह एवं चारा संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये चारागाह एवं चारा संस्थान है जो आपका ये झांसी में स्थित है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में अवनालिका अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित जिला कौन सा है? तो ये है आपका इटावा। प्रश्न आगे है, प्रदेश एवं मध्य प्रदेश यानी उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश राज्यों में संयुक्त राजघाट जो परियोजना है वो लागू की गई थी। कहाँ लागू की गई थी? ये बेतवा नदी पर लागू की गई थी। कौन सी योजना? राजघाट परियोजना। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में विशिष्ट आर्थिक जोन कहाँ कहाँ स्थित किए जा रहे हैं? तो विशिष्ट आर्थिक जो जोन हैं आपके मुरादाबाद है, कानपुर है, नोएडा है और ग्रेटर नोएडा, यहाँ पर स्थित किए जा रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़े, अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश विभाजित किया गया है, तो ये विभाजित किया गया है नौ शस्य जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का परंपरा उद्योग कौन सा है? तो कौन सा है? चीनी उद्योग, सबसे ज़्यादा चीनी उद्योग है, ठीक है। और परंपरागत पहल शुरुआत से ही चीनी उद्योग सबसे ज़्यादा किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो सबसे पहले विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी पंतनगर में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है आपका, उत्तर प्रदेश में ग्रेनाइट पट्टियां तथा प्लेट सॉरी स्लेट कहाँ बनाए जाते हैं? तो ये चुनार में बनाए जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भारतीय कारपेट प्रौद्योगिकी संस्थान की स्थापना की गई है? तो ये की गई है संत कबीर नगर में, ठीक है। अगला प्रश्न है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस जनपद में स्थित है? तो दुधवा जो राष्ट्रीय उद्यान है ये आपका लखीमपुर खीरी में स्थित है।
प्रश्न आगे है, किस धर्म धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा बड़ा स्थान है? तो सिख जो समुदाय है उनका तीसरा सबसे बड़ा स्थान है। अगला प्रश्न है, सुविख्यात चित्र सत्यम शिवम सुंदरम की रचना किसने की है? तो सत्यम शिवम सुंदरम की रचना जो की है सरदार शोभन सिंह ने की है। अगला प्रश्न है, कौन सा व्यक्ति उत्तर प्रदेश व उत्तराखंड दोनों का मुख्यमंत्री रह चुका है? तो ये दोनों राज्यों का मुख्यमंत्री रह चुके हैं नारायण दत्त तिवारी। ठीक है, अगला प्रश्न है, सुप्रसिद्ध अभिनेता अमिताभ बच्चन कहाँ से लोकसभा के सदस्य चुने गए थे? तो ये चुने गए थे आपके इलाहाबाद से। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखेंगे, डीएलएफ के मालिक कुशपाल सिंह व जेपी एसोसिएट के मालिक जयप्रकाश गौड़ किस जिले के मूल निवासी हैं? तो ये हैं आपके बुलंदशहर के मूल निवासी, यानी बुलंदशहर के रहने वाले हैं। अगला प्रश्न है, अकबर का मकबरा प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो ये सिकंदरा यानी आगरा में स्थित है। और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में संजीव प्रेमी पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये है आपका फोटो पत्रकारिता से। तो यहाँ पर हमने आपके इस वीडियो में प्रश्न करा दिए हैं, जितने भी आपके इस वीडियो में प्रश्न थे वो मैंने आपको सभी करा दिए हैं। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।